हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल UP की शिक्षा में। फ्रेंड्स, rrb ntpc 6 April के मैथ फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों शिफ्टों के एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपको इस वीडियो में फर्स्ट शिफ्ट के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं बिल्कुल ऑथेंटिक और 100% रियल प्रश्नों का एनालिसिस करवाया जाएगा, जो मुझे कैंडिडेट्स के माध्यम से पता चले हैं। तो स्टूडेंट्स, जिनके भी अभी एग्जाम rrb ntpc के सिक्स्थ फेज और सेवेंथ फेज के होने बाकी हैं, वो सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और जिन स्टूडेंट्स का आरआरबी ग्रुप डी का पेपर होना है या एसएससी सीएचएसएल का पेपर होना है, वो स्टूडेंट्स भी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पढ़िए, देखिए क्या है। पहला प्रश्न है, दो लगातार सम संख्याओं का गुणनफल 528 है तो छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। दोस्तों देखिए, छोटी संख्या हम किस तरीके से ज्ञात करेंगे, देखिए हम इसमें जो है ऑप्शन से ही बता सकते हैं। दो लगातार सम संख्याएं कहा है, सम संख्याओं का मतलब है कि अगर पहली संख्या दो होगी, अगर पहली संख्या दो होगी तो दूसरी संख्या हमारी चार होगी होगी क्योंकि उसने क्रमागत सम संख्याएं कही हैं क्वेश्चन में। तो पहली अगर दो होगी तो दूसरी चार होगी, फिर छः होगी, इसी टाइप से होंगी। तो देखिए ऑप्शन में आप देख लीजिए, किन्हीं दो संख्याओं का मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करने पे अगर 528 आता है तो जो छोटा ऑप्शन होगा वही इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए अगर हम 20 की 18 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये 360 आएगा, मतलब ये दोनों ऑप्शन तो नहीं होंगे। अब 22 की 20 से मल्टीप्लाई करिए तो 22 दूना 44 होता है, मतलब 440 हो जाएगा, तो ये दोनों ऑप्शन भी नहीं होंगे। अब देखिए क्या है कि 22 की अगर हम 24 से मल्टीप्लाई करते हैं, 22 की मल्टीप्लाई अगर हम 24 से करते हैं तो चार दूनी आठ और चार दूनी आठ, चार बारह का दो हासिल एक, पाँच सौ अट्ठाईस। बाईस की मल्टीप्लाई करने पर देखिए 24 से 528 आ रहा है, तो हमें छोटी संख्या बतानी है। ठीक है, हमें छोटी संख्या बतानी है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 22, क्योंकि 22 और 24 में, 22 और 24 में जो छोटी संख्या है वो है हमारी 22, तो हमारा ऑप्शन सी सही है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच सभी का योग साठ है, तो तीसरी और पहली संख्या का योग क्या होगा। देखिए x plus का एक अनुपात है, मतलब x plus का टू एक्स प्लस का three x plus four x plus five x, इन सभी का योगफल दिया है साठ। ठीक है, इन सभी का योगफल दिया है साठ, तो इन सबको हम जोड़ लेते हैं तो ये जगह पाँच चार नौ और छः पंद्रह, पंद्रह एक्स बराबर हो जाएगा साठ। तो यहाँ से देखिए x बराबर आ गया है चार, x की वैल्यू चार आ गई है। तो हमें तीसरी और पहली संख्या का योग बताना है, मतलब हमें तीन रेशियो और वन रेशियो का मान बताना, इनका योग बताना है। तो देखिए x की जगह पे हो जाएगा चार प्लस का थ्री एक्स, तीसरी संख्या थ्री एक्स है तो तीन की मल्टीप्लाई चार से कर देंगे तो चार तीन बारह चार सोलह, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सोलह। अब अगला प्रश्न देखते हैं क्या है कि अंडर रूट टेन, ये सवाल देख लीजिए किस तरीके से है। ये सवाल इस तरीके से है कि पूरे के ऊपर अंडर रूट है और फिर टेन, फिर इसके अंदर अंडर रूट दो सौ, फिर प्लस का अंडर रूट पाँच सौ छियानवे प्लस अंडर रूट आठ सौ इकतालीस। ये इस तरीके से सवाल है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए इस तरीके का अगर सवाल आता है तो सबसे पहले हम लास्ट से, बिल्कुल लास्ट से सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो आठ सौ इकतालीस जो है वह किसका होल स्क्वायर हो जाएगा। देखिए आठ सौ इकतालीस जो है वह उनतीस का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लिखेंगे उनतीस, ठीक है। अब पाँच सौ छियानवे में हम उनतीस ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर होता है तो रूट के बाहर पच्चीस वैल्यू आ जाएगी। दो सौ में पच्चीस जोड़ देंगे तो ये रूट में वैल्यू हो जाएगी दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस पंद्रह का स्क्वायर होता है तो पंद्रह में दस जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा रूट में पच्चीस, और रूट के बाहर पच्चीस वैल्यू आएगी पाँच, क्योंकि पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है तो रूट के बाहर आ गया पाँच, तो हमारा आंसर हो गया पाँच। अगला प्रश्न देखते हैं, दस और बीस का तृतीयानुपात क्या होगा। देखिए इसके पहले वाली शिफ्ट में भी इसी प्रकार का तृतीय अनुपात का एक प्रश्न पूछा जा चुका है। हर प्रश्न बार बार रिपीट हो रहा है, बस संख्याएं बदल रही है। देखिए दस और बीस का हमें तृतीय अनुपात बताना है। तो देखिए तृतीय अनुपात का फॉर्मूला होता है कि बी स्क्वायर अपॉन ए, ठीक है, बी स्क्वायर अपॉन ए ये फॉर्मूला होता है तृतीय अनुपात का। तो यहाँ पे देखिए बी स्क्वायर की जगह पे हो जाएगा बीस मल्टीप्लाई बीस अपॉन ए की जगह पे दस, तो ये कट जाएगा दस दूनी बीस, तो बीस दूना चालीस, तो हमारा आंसर आ जाएगा चालीस। अगला प्रश्न देखिए क्या है, यदि x की पावर फोर प्लस का वन अपॉन एक्स की पावर फोर, यदि x की पावर फोर प्लस का वन अपॉन एक्स की पावर फोर बराबर छः हज़ार दो सौ उनतालीस, ये हमारा सवाल है। तो हमें x plus का वन अपॉन एक्स का मान बताना है, ठीक है। तो देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसको देखिए कैसे सॉल्व करते हैं। X की पावर फोर, x की पावर फोर प्लस का वन अपॉन एक्स की पावर फोर में हम दो इधर जोड़ देंगे और दो साइड भी जोड़ देंगे, तो इधर भी दो हम जोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा छः हज़ार दो सौ उनतालीस प्लस का दो बराबर छः हज़ार दो सौ इकतालीस, ठीक है। इधर ये छः हज़ार दो सौ इकतालीस हो गया है। तो ये देखिए x की पावर फोर प्लस का वन अपॉन एक्स की पावर फोर प्लस का टू, ये होल स्क्वायर हो जाएगा x square plus one upon x square का होल स्क्वायर, ठीक है। ये इसका होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर छः हज़ार दो सौ इकतालीस। तो स्क्वायर को हम हटा देंगे तो यहाँ से बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर बराबर अंडर रूट छः हज़ार दो सौ इकतालीस। अब देखिए किसका स्क्वायर होता है, छः हज़ार दो सौ इकतालीस किसका स्क्वायर होता है। तो देखिए स्क्वायर रूट हम कैसे निकालेंगे, स्क्वायर रूट देखिए कैसे निकालेंगे, तो लिखेंगे छः हज़ार दो सौ इकतालीस, लास्ट से हम दो दो के पेयर बना लेंगे, ठीक है, लास्ट से हम दो दो के पेयर बना लेंगे। अब हम इस वैल्यू का टेबल पढ़ेंगे कि उसकी आपस में मल्टीप्लाई करने पे बासठ से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो देखिए अगर हम आठ की टेबल पढ़ते हैं तो आठ अठाई चौंसठ होता है, तो इससे ऊपर चला जाएगा, तो सात की टेबल पढ़ेंगे, सात सत्ती उनचास, सात ऊपर लिखेंगे और उनचास यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब इसको हम इससे घटा देंगे तो ये आएगा बारह में से नौ गया तीन एक, तेरह और ऊपर से इकतालीस भी लिख लेंगे। अब ये जो इधर की हम वैल्यू लिखते हैं इनको हम ऐड कर लेते हैं, ये चौदह हो गया। अब देखिए अगर पे हम किस वैल्यू की मल्टीप्लाई करें कि तेरह सौ इकतालीस आए, तो यहाँ पे हम नौ लिखेंगे, यहाँ पे नौ लिखेंगे, मतलब एक सौ उनचास की हम नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा तेरह सौ इकतालीस। तो ये जो ऊपर वैल्यू आएगी यही हमारा रूट होगा इसका, तो इसका आंसर आ जाएगा सेवेंटी नाइन। छः हज़ार दो सौ इकतालीस का रूट होता है, सेवेंटी नाइन का ये रूट होता है। तो अब हुआ x square plus one upon x square की वैल्यू आ गई है उन्यासी। अब हम इनमें भी दोनों तरफ टू जोड़ देंगे, इसमें भी दो जोड़ देंगे और इसमें भी दो जोड़ देंगे, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा x प्लस का वन अपॉन एक्स का होल स्क्वायर बराबर इक्यासी। यहाँ से हम स्क्वायर हटा देंगे, उधर चला जाएगा, रूट में हो जाएगा, तो अंडर रूट इक्यासी आ जाएगा और अंडर रूट इक्यासी वैल्यू बाहर आ जाएगी नौ, क्योंकि नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, तो हमारा आंसर आ जाएगा नौ। अगला प्रश्न पढ़िए क्या है, देखिए पंद्रह कलम का विक्रय मूल्य दस वस्तु के बराबर है तो प्रतिशत लाभ या हानि कितना होगा। देखिए कह रहा है कि पंद्रह कलम का विक्रय मूल्य मतलब पंद्रह कलम का विक्रय मूल्य पंद्रह कलम का एसपी बराबर हो जाएगा दस कलम के सीपी के बराबर। तो यहाँ से एसपी अपॉन सीपी निकाल लेते हैं, ठीक है, एसपी अपॉन सीपी बराबर हमारा आ जाएगा दस बटे पंद्रह। मतलब ये है कि एसपी का मान आ गया है, एसपी का मान दस आ गया और सीपी का मान पंद्रह आ गया, ठीक है, एसपी का मान दस और सीपी का मान पंद्रह आ गया। तो जब सीपी का मान कॉस्ट प्राइस का मान पंद्रह आया है और एसपी मतलब विक्रय मूल्य उसका दस हो गया है तो उसको हानि हो रही है, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए पाँच रुपये की उसको हानि हो रही है। जब हानि हो रही है तो हमें हानि प्रतिशत बताना है। तो हानि प्रतिशत का, हानि प्रतिशत का फॉर्मूला होता है, हानि प्रतिशत का फॉर्मूला होता है जो हमें हानि हो रही है वो multiply hundred upon CP. CP हमारी कितनी है, यहाँ से देखिए सीपी हमारी पंद्रह है तो पंद्रह लिख देंगे, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो ये कट जाएगा, तो ये आ जाएगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पढ़िए क्या है कि दो संख्याओं जिनका गुणनफल नौ सौ बहत्तर और भाग देने पर एक पॉइंट तीन आए तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दो संख्याएं जिनका गुणनफल इतना है और भाग देने पर एक पॉइंट तीन आ रहा हो तो वह संख्या में बतानी है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, नौ सौ बहत्तर का हम सबसे पहले डायरेक्ट फैक्टर कर लेंगे, ठीक है। तो ये कटेगा दो चौके आठ, दो अठी सोलह, दो छंग बारह, फिर दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो तिहाई छः, फिर तीन से कट जाएगा तीन उठी चौबीस, तीन इक्कम तीन, फिर सत्ताईस बार में कटेगा, फिर नौ बार में कटेगा, फिर तीन बार में कटेगा और फिर एक बार में कटेगा, ठीक है, फिर एक बार में कट गया। तो ये इसके फैक्टर हो गए हैं। अब देखिए इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं आपस में, दो दूनी चार, चार तिहाई बारह, बारह तिहाई छत्तीस, तो एक संख्या हमें छत्तीस मिल गई, कॉमा दूसरी तीन तिहाई नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, दूसरी संख्या हमें सत्ताईस मिल गई है, ठीक है। एक संख्या हमें छत्तीस मिल गई है और दूसरी संख्या हमें सत्ताईस मिल गई है, लेकिन अब इन दोनों की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ सौ बहत्तर तो हमें प्राप्त होगा। अब हम भाग दे के भी देख लेते हैं क्या एक पॉइंट तीन प्राप्त होगा, तो लिखेंगे छत्तीस अपॉन सत्ताईस, ये कट जाएगा नौ चौके छत्तीस और नौ त्रिक सत्ताईस, चार बटे तीन, तीन को चार से भाग दे देंगे तो ये कटेगा तीन इक्कम तीन, एक बचेगा, पॉइंट लगेगा, तीन बार में ये कट जाएगा, ठीक है, तीन बार में ये कट जाएगा, फिर एक आएगा, तो हमारा क्या आएगा, भाग भी हमारा एक पॉइंट तीन आ रहा है, मतलब दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो हमारी संख्याएं हो गई हैं छत्तीस कॉमा सत्ताईस, हमारा आंसर हो गया है thirty six comma twenty seven. अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए क्या है, किसी बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और संपूर्ण क्षेत्रफल का अनुपात दो अनुपात चार है, तो उसकी त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात क्या होगा। देखिए बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है two pi R H upon संपूर्ण क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है two pi R H plus का टू पाई आर स्क्वायर. अनुपात दिया है दो अनुपात चार, तो कट जाएगा दो एकम दो, दो दूनी चार बराबर एक बटे दो आया। अब यहाँ से देखिए टू पाई आर हम कॉमन ले लेंगे नीचे से, क्योंकि दोनों में कॉमन है, तो two pi R H upon two pi R यहाँ से कॉमन ले लेंगे, तो ब्रैकेट में बचेगा एच प्लस का आर, क्योंकि यहाँ पे आर स्क्वायर है तो टू पाई आर हमने पूरा कॉमन ले लिया, तो इधर यहाँ पे आर बचा यहाँ पे और यहाँ पे एच बचा। अब देखिए टू पाई आर से टू पाई आर कैंसिल हो गया, बराबर में एक बटे दो, तो बचा एच अपॉन एच प्लस का आर बराबर एक बटे दो, दो की इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू एच बराबर एच प्लस का आर, तो यहाँ पे बचेगा एच अपॉन आर बराबर वन अपॉन वन। और हमें यही रेशियो बताना है कि त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात क्या होगा, तो त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात आएगा एक अनुपात एक, तो हमारा आंसर हो गया है एक अनुपात एक। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखिए क्या है हमारा, यदि टेन ए बराबर टेन बी तो ए और बी न्यून कोण हो। यदि टेन ए बराबर टेन बी दिया है और कंडीशन दी है कि ए और बी हमारे न्यून कोण हो, तो ए प्लस बी का मान हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पे टेन ए और टेन बी मतलब ए न्यून कोण है तो ए का मान 45 डिग्री और बी का मान भी 45 डिग्री हो जाएगा, तभी टेन ए का मान वन आएगा और टेन बी का मान भी वन आएगा, तभी ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। न्यून कोण का है तो हमने 45 डिग्री मान लिया है, तो ए प्लस बी का मान भी हो जाएगा 45 डिग्री प्लस का 45 डिग्री, तो 45 45 हो जाएगा 90 डिग्री, तो इसका आंसर हो जाएगा 90 डिग्री। अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्या है, किसी संख्या का 30% को दूसरी संख्या में जोड़ने पर अपने आप का 140% हो जाता है, एक सौ चालीस परसेंट हो जाता है, तो संख्या हमें बतानी है। ठीक है, संख्या हमें बतानी, तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। किसी संख्या का तीस परसेंट हो गया तो संख्या मान लिए एक्स मल्टीप्लाई इसका तीस परसेंट। फिर क्या कह रहा है, मैं जोड़ने पर अपने आप का दूसरी संख्या को जोड़ने पर इसमें दूसरी संख्या जोड़ दिए वाई बराबर, फिर अपने आप का एक सौ चालीस परसेंट हो जाता है जोड़ने पर अपने आप का, तो ये y जो है ये अपने आप का हो जाएगा एक सौ चालीस परसेंट। ठीक, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा तीस एक्स अपॉन हंड्रेड प्लस का y बराबर एक सौ चालीस वाई अपॉन हंड्रेड। इस y को हम इधर भेज देंगे, तो जब इधर भेज देंगे, ठीक है, तो अगले स्टेप में लिखते हैं तीस एक्स अपॉन हंड्रेड बराबर एक सौ चालीस वाई अपॉन हंड्रेड माइनस का वाई, इसकी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा चालीस वाई अपॉन हंड्रेड। ठीक है, तीस एक्स अपॉन हंड्रेड बराबर तीस एक्स अपॉन हंड्रेड बराबर चालीस वाई अपॉन हंड्रेड आ गया। अब चलते हैं अगले पेज पर, देखिए क्या आया था, तीस एक्स अपॉन हंड्रेड बराबर चालीस वाई अपॉन हंड्रेड, ये हमारा आ गया है। तो यहाँ से देखिए हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स अपॉन वाई बराबर आ गया है चालीस बटे तीस, तो ये कट जाएगा जीरो जीरो, तो एक्स अपॉन वाई बराबर आ गया है चार बटे तीन। और हमें इन्हीं संख्या का अनुपात फाइंड करना था, तो हमारा आंसर हो गया है चार बटे तीन। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे जिसे बयालीस से भाग देने पर शेष तीन बचे। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो गई नौ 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 नौ। ठीक है, इसको हम बयालीस से भाग दे देते हैं, अगर बयालीस से भाग देने पर शेष तीन बच रहा है तो हमारा आंसर यही हो जाएगा, बयालीस दूना चौरासी। ठीक है, बयालीस दूना चौरासी, इसको हमने घटाया तो ये घट जाएगा नौ से चार गया पाँच और एक सौ उनसठ। अब ये तीन बार में कटेगा। ठीक है, तीन बार में जब इसकी तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः, तीन चौके बारह, एक सौ छब्बीस, नौ से छः गया तीन, पाँच से दो गया तीन। ठीक है, और नौ ऊपर से हमने उतार लिया। अब देखिए कितनी बार में जाएगा, तो चार सत्ते अट्ठाईस, ये जाएगा आठ बार में, तो आठ की मल्टीप्लाई करेंगे, आठ दूनी सोलह का छः हासिल एक, आठ चौके बत्तीस, एक तैंतीस, शेष हमारा तीन बच गया। और यही कह भी रहा है क्वेश्चन में कि भाग देने पर शेष तीन बचना चाहिए। जब हमारा शेष तीन बच गया तो हमारा आंसर हो गया है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या यही हो गई है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एक गोले की त्रिज्या को तीन गुना कर दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट परिवर्तन होगा। देखिए इसके लिए फॉर्मूला होता है N square minus one multiply hundred. ठीक है, अगर इस प्रकार का प्रश्न है तो इसके लिए फॉर्मूला होता है N square minus one multiply hundred. तीन गुना कर दिया जाता है तो ये तीन गुना एन की जगह पे हो जाएगा तीन का स्क्वायर माइनस वन मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो ये हो जाएगा आठ मल्टीप्लाई हंड्रेड बराबर आठ सौ परसेंटेज, ठीक है, आंसर हो गया आठ सौ परसेंटेज। अगले प्रश्न पे देखते हैं क्या है। इफ ए अनुपात बी बराबर टू अनुपात थ्री, बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात आठ और सी अनुपात डी बराबर आठ अनुपात ग्यारह है, then ए अनुपात डी हमें बताना है। जब भी इस तरीके का प्रश्न आए, जब भी इस तरीके का प्रश्न पूछा जाता है और उसमें देखिए फर्स्ट और लास्ट का अनुपात पूछता है, फर्स्ट राशि और लास्ट संख्या का, फर्स्ट संख्या और लास्ट संख्या का अनुपात अगर पूछता है तो इसमें सिंपल सा आप जितने भी रेशियो दिए हैं उनको अपॉन में लिख के मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, जितने भी रेशियो दिए हैं उनको अपॉन में लिख के मल्टीप्लाई कर दीजिए। सबसे इजी ट्रिक है इसकी, ये सबसे इजी ट्रिक है। तो देखिए आठ से आठ कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, तो ये आ जाएगा दो बटे ग्यारह। तो इसका ए अनुपात डी का मान आ गया है दो रेशियो ग्यारह, यही हमारा आंसर है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न पढ़िए क्या है। एक नाव की धारा में जाने में दो बंदरगाह के बीच छः घंटे तथा आने में आठ घंटे का समय लगता है। यदि धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति आवर हो तो नाव की चाल ज्ञात कीजिए। ठीक है, हमें नाव की चाल ज्ञात करनी है। अब प्रश्न देखिए क्या कह रहा था कि ये कोई दो बंदरगाह है, ये कोई दो बंदरगाह है, ठीक है, ये दो बंदरगाह है और यहाँ से देखिए जो पानी की जो धारा है वो इस साइड जा रही है, ठीक है, पानी की धारा जो है ये इस साइड जा रही है। नाव को इस साइड जाने में छः घंटे लगते हैं और वापस आने में आठ घंटे लगते हैं, लेकिन जो पानी है उसकी धारा एक ही साइड रहेगी, पानी की धारा विपरीत नहीं होगी, लेकिन नाव की धारा जो है वो एक बार जाने में छः घंटे और आने में उसको आठ घंटे लग रहे हैं। तो यहाँ से हम देखिए x और y मान लेते हैं, मतलब नाव धारा की चाल और नाव की चाल दोनों में से किसी एक को x और y के रूप में मान लेते हैं। तो यहाँ से हम मान लेते हैं धारा की दिशा में चाल, ये हो गया धारा की दिशा में चाल। तो धारा की दिशा में चाल हमने मान ली है x plus का y, क्योंकि दिशा में है तो जुड़ जाएगी। अब हम नाव की चाल मान लेते हैं, अब विपरीत दिशा में मान लेते हैं, ठीक है, विपरीत दिशा में चाल हो जाएगी x minus का y, ठीक है, विपरीत दिशा में चाल हो जाएगी x minus का y। तो हम यहाँ से x और y को भी मान लेते हैं, नाव की चाल हम मान लेते हैं x, नाव की चाल x हो गई है और धारा की चाल y हो गई, ठीक है, धारा की चाल y और नाव की चाल x मान लिया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। फॉर्मूला देखिए हम लोगों को पता है कि दूरी बराबर चाल मल्टीप्लाई समय होता है, दूरी बराबर चाल मल्टीप्लाई समय होता है। तो यहाँ से फार्मूला हम पुट कर देंगे, तो दूरी बराबर चाल मल्टीप्लाई समय दोनों बराबर कर देंगे, फर्स्ट और सेकंड मतलब जाने और आने वाली दोनों को हमको बराबर कर देंगे। तो एक तरफ हो जाएगा x plus का y, x plus का y धारा की दिशा में चाल मल्टीप्लाई समय इसमें लगता है छः बराबर धारा की विपरीत दिशा में चाल x minus का y multiply इसमें लिखेंगे आठ, तो कट जाएगा दो तिहाई छः, दो चौके आठ, इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। तीन एक्स प्लस का तीन वाई बराबर चार एक्स माइनस का चार वाई। तो यहाँ से देखिए x बराबर निकल आएगा सात वाई, ठीक है, x बराबर सात वाई निकल आया है। लेकिन हमें फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है नाव की चाल। तीन किलोमीटर प्रति हावर दी है धारा की चाल, और हमने धारा की चाल को y माना है, तो यहाँ से x बराबर सात मल्टीप्लाई तीन कर देंगे, क्योंकि धारा की चाल को जब y माना है तो तीन से इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा x बराबर इक्कीस किलोमीटर प्रति हावर। ठीक है, तो नाव की चाल आ गई है इक्कीस किलोमीटर प्रति हावर। हम तो दोस्तों rrb ntpc में 6 अप्रैल को फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए मैथ के सभी प्रश्नों का 100% रियल एनालिसिस आपको इस वीडियो में करवा दिया गया है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर सकते हैं और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटे को जरूर दबा दीजिए। और अगर वीडियो पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करके मोटि-, मेरा मोटिवेशन बढ़ाते रहिए और मैं इसी तरह के वीडियो लाता रहूँगा। अब मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।